नमस्कार, स्वागत है आप सभी का सक्सेस स्टेप्स के यूट्यूब चैनल में। आज के इस वीडियो में हम पर्यावरण से जुड़े 50 महत्वपूर्ण प्रश्नों को इस वीडियो में कवर करेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और देख लेते हैं कि कौन-कौन से इंपॉर्टेंट 50 प्रश्नों को सम्मिलित किया गया है जो कि पर्यावरण यानी कि Environment से जुड़े हुए हैं। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। पहला प्रश्न हमारा है, ग्रीन हाउस प्रभाव क्या है? मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न। तो ग्रीन हाउस प्रभाव जो होता है उसमें सूर्य की किरणें पृथ्वी पर आ तो जाती हैं, परंतु कार्बन डाइऑक्साइड गैस के घेरे के कारण वापस नहीं जा पाती हैं, जिसके कारण पृथ्वी का तापमान बढ़ने लगता है। इसी को हम ग्रीन हाउस इफेक्ट कहते हैं। तो इसे आप याद रखिएगा। अगला प्रश्न हमारा है, राष्ट्रीय वन नीति के अनुसार कितने प्रतिशत भूभाग पर वन का होना अनिवार्य है? तो हमारी जो राष्ट्रीय वन नीति है उसके अनुसार हमारा जो भूभाग है, हमारे भूभाग पर लगभग 33% वन का होना महत्वपूर्ण यानी कि अनिवार्य बताया गया है। तो इसे आप याद रखिएगा, हम राष्ट्रीय वन नीति के अनुसार 33% वन हमारे भूभाग पर होने अनिवार्य हैं। तो इसे आप याद रखिएगा, कई बार एग्जाम में पूछा गया प्रश्न है। अगला प्रश्न हमारा है, ग्रीन पीस क्या है? तो ग्रीन पीस क्या है? तो ग्रीन पीस एक पर्यावरण योजना है। तो इसका राइट आंसर क्या है आपका? ग्रीन पीस एक पर्यावरण योजना है। यह जो ग्रीन पीस है इसको पर्यावरण की सुरक्षा यानी पर्यावरण को बचाने के लिए बनाया गया था। तो इसे आप याद रखिएगा। इसका प्रेजेंट टाइम में जो हेडक्वार्टर है एम्स्टर्डम में कहाँ है? तो ग्रीन पीस का प्रेजेंट टाइम में हेडक्वार्टर कहाँ पे है? तो एम्स्टर्डम में, जो कि एम्स्टर्डम जो कि नीदरलैंड में प्रेजेंट टाइम में है, वहीं पे ग्रीन पीस का हेडक्वार्टर है तथा इसकी स्थापना ग्रीन पीस की 1971 में की गई थी। अगला प्रश्न हमारा है, चिपको मूवमेंट यानी चिपको आंदोलन के पीछे का मुख्य उद्देश्य क्या है? तो चिपको आंदोलन जो था इसकी शुरुआत जो है 1970 में की गई थी, जो है उत्तर प्रदेश के एक चमोली जिला है, आप याद देखिएगा उत्तर प्रदेश का एक चमोली जिला था, यहीं पे इस चिपको मूवमेंट की शुरुआत की गई थी 1970 में। तथा यह मूवमेंट क्यों चलाया गया था? तो वनों की सुरक्षा के लिए यह मूवमेंट चलाया गया था, चिपको मूवमेंट। अगला प्रश्न हमारा है, देश का पारिस्थितिकी अनुसंधान एवं प्रशिक्षण केंद्र कहाँ स्थित है? तो हमारे देश का पारिस्थितिकी अनुसंधान एवं प्रशिक्षण केंद्र बनाया गया है बेंगलोर में। तो इसका राइट आंसर क्या है आपका? बेंगलोर में देश का पारिस्थितिकी अनुसंधान और प्रशिक्षण केंद्र बनाया गया है। अगला प्रश्न हमारा है, भारत का पर्यावरण शिक्षा केंद्र कहाँ स्थित है? तो भारत का पर्यावरण शिक्षा केंद्र बनाया गया है अहमदाबाद, जो कि गुजरात में है, वहीं पे। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? अहमदाबाद में भारत का पर्यावरण शिक्षा केंद्र स्थापित है। तो इसे आप जरूर याद रखिएगा। अगला मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा है, इंदिरा गांधी वानिकी अकादमी कहाँ स्थित है? तो देहरादून में इंदिरा गांधी वानिकी अकादमी बनाई गई है। तो इसका राइट आंसर क्या है आपका? देहरादून में इंदिरा गांधी वानिकी अकादमी स्थित है। आठवां प्रश्न हमारा है, विश्व वानिकी दिवस कब मनाया जाता है?
तो जो विश्व वानिकी दिवस है प्रतिवर्ष 21 मार्च के दिन मनाया जाता है। तो आप याद देखिएगा, प्रतिवर्ष 21 मार्च के दिन विश्व वानिकी दिवस मनाया जाता है। अगला प्रश्न हमारा है, भारतीय वन सर्वेक्षण का मुख्यालय प्रेजेंट टाइम में कहाँ है? तो भारतीय वन सर्वेक्षण का जो प्रेजेंट टाइम में मुख्यालय है यह देहरादून में है, तो आप इसे याद रखिएगा। अगला प्रश्न हमारा है, भारत वन प्रबंध संस्थान प्रेजेंट टाइम में कहाँ है? तो प्रेजेंट टाइम में जो भारत वन प्रबंध संस्थान है यह भोपाल में है, तो इसे आप याद रखिएगा, प्रेजेंट टाइम में भोपाल में भारत वन प्रबंध संस्थान स्थापित है। अगला प्रश्न हमारा है, भारत में प्रेजेंट टाइम में सबसे अधिक वन किस राज्य में है? तो प्रेजेंट टाइम में जो सबसे अधिक वन है वो मध्य प्रदेश में है, तो इसका राइट आंसर क्या है? मध्य प्रदेश में प्रेजेंट टाइम में वनों की जो संख्या है वो सबसे अधिक है। अगला प्रश्न हमारा है, पौधे अपनी खाद्य निर्माण प्रक्रिया में कार्बन डाइऑक्साइड गैस वायुमंडल से लेते हैं और बदले में जीवधारियों को सांस लेने के लिए कौन सी गैस मुक्त करते हैं, आपको बताना है। तो बहुत सिंपल सा प्रश्न है, आई होप इसका आंसर आप सभी को पता होगा। तो इसका राइट आंसर क्या हमारा है? ओ यानी ऑक्सीजन, ओ टू यानी ऑक्सीजन। अगला प्रश्न हमारा है, carbon dioxide, sulphur dioxide, carbon monoxide द्वारा कौन सा प्रदूषण होता है? तो ये जो तीनों प्रदूषक हैं, कार्बन डाइऑक्साइड हो गया आपका, सल्फर डाइऑक्साइड हो गया आपका और कार्बन मोनोऑक्साइड हो गया, ये इनके द्वारा कौन सा प्रदूषण फैलाया जाता है? तो वायु प्रदूषण। तो आप याद देखिएगा, वायु प्रदूषण के लिए जो मुख्यतः जिम्मेदार गैसें हैं वो हैं कार्बन डाइऑक्साइड, सल्फर डाइऑक्साइड और कार्बन मोनोऑक्साइड। अगला प्रश्न हमारा है, यहाँ पे बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड परीक्षण, जिसको हम शॉर्ट फॉर्म में बीओडी भी कहते हैं, बीओडी टेस्ट, आपको बताना है कि यह जो बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड परीक्षण है किस प्रदूषण को मापने के लिए किया जाता है? तो जल प्रदूषण को मापने के लिए बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड परीक्षण किया जाता है। तो इसे आप याद रखिएगा, बीओडी टेस्ट यानी बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड परीक्षण जो है वह जल प्रदूषण को नापने के लिए किया जाता है। अगला प्रश्न हमारा है, परऑक्सी एसिटिल नाइट्रेट क्या है? तो यह एक प्रकार का वायु प्रदूषक है। आप याद रखिएगा, जो परऑक्सी एसिटिल नाइट्रेट है यह एक प्रकार का वायु प्रदूषक है। अगला प्रश्न हमारा है, राष्ट्रीय पर्यावरण अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है? तो हमारा जो राष्ट्रीय पर्यावरण अनुसंधान केंद्र है यह प्रेजेंट टाइम में नागपुर में है। तो नागपुर में आप याद देखिएगा, प्रेजेंट टाइम में राष्ट्रीय पर्यावरण अनुसंधान केंद्र स्थित है तथा नागपुर कहाँ प्रेजेंट टाइम में? तो महाराष्ट्र में नागपुर है। अगला प्रश्न हमारा है, वायुमंडल में ओजोन परत हमारी रक्षा किन किरणों से करती है? तो हमारा जो वायुमंडल है उसमें जो ओजोन लेयर है वह हमारी रक्षा किन किरणों से करती है? तो पराबैंगनी यानी जो अल्ट्रावायलेट रेज होती है और होती हैं उनसे हमारी रक्षा करती है ओजोन लेयर। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? पराबैंगनी किरणों से हमारी रक्षा करती है ओजोन लेयर। अगला प्रश्न हमारा है, वायुमंडल में कौन सी गैस सबसे अधिक मात्रा में पाई जाती है?
तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका? नाइट्रोजन जो गैस होती है हमारे वायुमंडल में सबसे अधिक मात्रा में पाई जाती है, लगभग 78 परसेंट। याद रखिएगा, लगभग 78 परसेंट तक नाइट्रोजन गैस हमारे वायुमंडल में पाई जाती है। अगला प्रश्न हमारा है, आकाश नीला हमें किस कारण से दिखाई देता है? तो आकाश नीला हमें किस कारण से दिखाई देता है? तो स्कैटरिंग ऑफ लाइट जो होता है, यानी प्रकाश का जो प्रकीर्णन होता है, उसके कारण जो आकाश होता है हमको नीला दिखाई देता है। तो इसे आप याद रखिएगा, प्रकाश के प्रकीर्णन के कारण। अगला प्रश्न हमारा है, विश्व पर्यावरण दिवस यानी वर्ल्ड Environment डे कब मनाया जाता है? तो प्रतिवर्ष 5 जून के दिन वर्ल्ड Environment डे मनाया जाता है। अगला प्रश्न हमारा है, भारत सरकार द्वारा केंद्र में पर्यावरण विभाग की स्थापना किस वर्ष की गई थी? तो भारत सरकार के द्वारा जो पर्यावरण विभाग है इसकी स्थापना की गई थी वर्ष 1980 में। ये डेट आपके लिए इंपॉर्टेंट है, 1980 ईस्वी में पर्यावरण विभाग की स्थापना की गई थी भारत सरकार के द्वारा। अगला प्रश्न हमारा है, संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम जिसको शॉर्ट फॉर्म में हम यूएनईपी यानी कि यूनाइटेड नेशन Environment प्रोग्राम कहते हैं, आपको बताना है इसका हेडक्वार्टर प्रेजेंट टाइम में कहाँ है। तो प्रेजेंट टाइम में यूएनईपी यानी कि संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम का हेडक्वार्टर है केन्या की राजधानी नैरोबी में। अगला प्रश्न हमारा है, फोटोकॉपी मशीन में कौन सी गैस उत्पादित होती है? तो फोटोकॉपी मशीन से ओजोन गैस उत्पादित होती है। तो इसे आप याद रखिएगा, जो ओजोन गैस होती है उसका उत्पादन फोटोकॉपी मशीन में होता है। अगला प्रश्न हमारा है, भारत का कौन सा राज्य टाइगर राज्य के रूप में जाना जाता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा हमारा मध्य प्रदेश जो स्टेट है इसको हम टाइगर स्टेट यानी टाइगर राज्य के नाम से भी जानते हैं। प्रेजेंट टाइम में जो बाघों की संख्या है वो मध्य प्रदेश राज्य में सबसे अधिक है। हाल ही में जो टाइगर सेंसस हुआ था उसके अनुसार लगभग सबसे अधिक जो बाघ है वो मध्य प्रदेश राज्य में ही। यहाँ पे आप देखिएगा टोटल 526 बाघों की संख्या है प्रेजेंट टाइम में मध्य प्रदेश स्टेट में। अगला प्रश्न हमारा है, विश्व वन्य जीव कोष यानी डब्ल्यू डब्ल्यू एफ द्वारा प्रतीक के रूप में किस पशु का इस्तेमाल किया जाता है? तो जो world wide fund for nature है, जिसको हम हिंदी में विश्व वन्य जीव कोष कहते हैं, उसके प्रतीक के रूप में पांडा का इस्तेमाल किया जाता है। तो इसे आप याद रखिएगा, डब्ल्यू डब्ल्यू एफ यानी विश्व वन्य जीव कोष के प्रतीक के रूप में पांडा का इस्तेमाल किया जाता है। तथा प्रेजेंट टाइम में विश्व वन्य जीव कोष का मुख्यालय है ग्लैंड शहर, जो कि स्विट्जरलैंड का एक ग्लैंड शहर है, यहीं पे प्रेजेंट टाइम में डब्ल्यू डब्ल्यू एफ का हेड क्वार्टर है। अगला प्रश्न हमारा है, भारत का कौन सा राज्य टाइगर राज्य के रूप में जाना जाता है? जैसा कि मैंने बताया आपको मध्य प्रदेश, एक क्वेश्चन रिपीट हो गया है। अगला प्रश्न हमारा है, वन महोत्सव किसने प्रारंभ किया था?
तो जो वन महोत्सव है इसको प्रारंभ किया गया था के एम मुंशी के द्वारा। तो आप याद रखिएगा के एम मुंशी के द्वारा पहली बार वन महोत्सव का आरंभ किया गया था। अगला प्रश्न हमारा है, विश्व वन्य जीव संरक्षण कोष यानी डब्ल्यू डब्ल्यू एफ कहाँ स्थित है? तो डब्ल्यू डब्ल्यू एफ यानी विश्व वन्य जीव संरक्षण कोष का जो हेडक्वार्टर है, जो मुख्यालय इसका स्विट्जरलैंड के ग्लैंड शहर में है तथा इसकी स्थापना की गई थी 1961 ईस्वी में, तो इसे भी आप याद रखिएगा। अगला प्रश्न हमारा है, सबसे प्राचीन काल से उगाया जाने वाला फल वृक्ष कौन सा है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हमारा जो खजूर है यह सबसे प्राचीन काल से उगाया जाने वाला फल वृक्ष माना जाता है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका? खजूर। अगला प्रश्न हमारा है, सफोकेशन क्या है? तो ऑक्सीजन की कमी का जीवों पर प्रभाव जो होता है उसी को हम सफोकेशन कहते हैं। तो आप याद देखिएगा सफोकेशन क्या होता है, तो ऑक्सीजन की कमी का जीवों पर प्रभाव। अगला प्रश्न हमारा है, जलवायु परिवर्तन में किन गैसों की मुख्य भूमिका होती है? तो जलवायु परिवर्तन क्लाइमेट चेंज में जो मुख्य गैसें जिम्मेदार होती हैं उनको हम ग्रीन हाउस गैसें कहते हैं। तथा ग्रीन ग्रीन हाउस गैसें कौन कौन सी होती हैं? तो आपका हो गया सी ओ टू हो गया, वाटर वेपर यानी कि जलवाष्प आपका हो गया, इसके बाद आपकी मीथेन गैस हो गई, मीथेन गैस को हम सी एच फोर सिंबल से रिप्रेजेंट करते हैं। उसके बाद आपका नाइट्रस ऑक्साइड हो गया। ये चार इंपॉर्टेंट गैस हैं जिनको हम ग्रीन हाउस गैस कहते हैं। तो इसे भी आप याद रखिए, कार्बन डाइऑक्साइड हो गया आपका, जलवाष्प यानी वाटर वेपर, सी एच फोर यानी आपका मीथेन गैस, इसके बाद नाइट्रस ऑक्साइड। ये सभी चार मुख्य गैसें हैं जिनको हम ग्रीन हाउस गैस कहते हैं। अगला प्रश्न हमारा है, सर्वाधिक ओजोन क्षयकारी गैस कौन सी मानी जाती है? मतलब ओजोन जो परत होती है, ओजोन जो लेयर होती है, उसको सबसे अधिक मात्रा में नुकसान कौन सी गैस पहुंचाती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सी एफ सी यानी क्लोरोफ्लोरो जो कार्बन होता है, यह सर्वाधिक ओजोन क्षयकारी यानी यह सबसे अधिक मात्रा में ओजोन परत का क्षरण यानी नुकसान पहुंचाती है, सी एफ सी यानी का क्लोरोफ्लोरोकार्बन। अगला प्रश्न हमारा है, क्लोरो क्लोरोफ्लोरोकार्बन जो होता है किन गैसों का संयुक्त रूप है? तो यह जो क्लोरोफ्लोरोकार्बन होता है यह सी एफ सी यानी क्लोरीन, क्लोरीन और क्लोरीन फ्लोरीन यहाँ पे होगा और कार्बन, क्लोरीन फ्लोरीन और कार्बन का संयुक्त रूप है क्लोरोफ्लोरोकार्बन। तो इसे आप याद रखिएगा। तथा यह जो सी एफ सी है या क्लोरोफ्लोरोकार्बन है यह सबसे अधिक मात्रा में ओजोन लेयर को नुकसान पहुंचाती है। अगला प्रश्न हमारा है, भूतल पर सी एफ सी यानी क्लोरोफ्लोरोकार्बन का प्रयोग कहाँ होता है? तो सी एफ सी गैसों का जो उत्सर्जन होता है या आप कह सकते कह लीजिए जो इनका प्रयोग होता है वो स्प्रे कैन जो होते हैं, डिस्पेंसर, स्प्रे कैन डिस्पेंसर हो गए आपके, वातानुकूल यानी जो एसी होता है, एयर कंडीशन होता है उसमें, और रेफ्रिजरेटर हो गया आपका, हेयर स्प्रे हो गया, सेविंग क्रीम हो गई आपकी, तथा विविध सौंदर्य प्रसाधनों आदि में जो सी एफ सी होता है यानी क्लोरोफ्लोरोकार्बन का इस्तेमाल होता है। तो इसे आप याद रखिएगा, स्प्रे कैन डिस्पेंसर जो होते हैं वातानुकूलित यानी एसी यानी एयर कंडीशन हो गया, रेफ्रिजरेटर हो गया, हेयर स्प्रे हो गया, सेविंग क्रीम हो गई, और इसके बाद विविध सौंदर्य प्रस-, सौंदर्य प्रसाद प्रसाधन जो हैं इनमें क्लोरोफ्लोरोकार्बन का इस्तेमाल किया जाता है। अगला हमारा है ग्रीन हाउस प्रभाव का प्रत्यक्ष परिणाम क्या होगा? तो जो ग्रीन हाउस इफेक्ट है यानी मान लीजिए जो हमारा पृथ्वी का प्रभाव लगा, पृथ्वी का तापमान लगातार बढ़ रहा है, उसका डायरेक्ट इम्पैक्ट किस पे पड़ेगा यह पूछा जा रहा है। तो ग्लेशियर पिघलने लगेंगे। तो जो ग्रीन हाउस गैसें होती है मतलब ग्रीन हाउस प्रभाव जो होता है उसका जो सबसे प्रत्यक्ष यानी डायरेक्ट प्रभाव जो होता है वह ग्लेशियरों पे पड़ता है। देखते हैं आप ग्लेशियर इनसे सबसे अधिक मात्रा में पिघलते हैं, जिसके कारण जो हमारा समुद्र है उनका जो तापमान मतलब उनका जो लेयर है दिन प्रतिदिन बढ़ता जा रहा है ग्लेशियर के पिघलने के कारण। अगला हमारा है भारत में वृक्षों का आदमी किसे कहते हैं? तो भारत में वृक्षों का आदमी कहा जाता है सुंदरलाल बहुगुणा को। तो आप यहाँ देखिएगा ये जो सुंदरलाल बहुगुणा इन्हीं के द्वारा चिपको मूवमेंट चालू किया गया था। आप यहाँ देखिएगा चिपको मूवमेंट था, जो चिपको आंदोलन था, यह इन्हीं के द्वारा चालू किया गया था सुंदरलाल बहुगुणा के द्वारा, तथा इन्हीं को वृक्षों का आदमी भी कहा जाता है। अगला प्रश्न हमारा है सर्वाधिक जैव विविधता यानी जो सबसे अधिक बायोडाइवर्सिटी है वह कहाँ पे पाई जाती है? तो जो सर्वाधिक जैव विविधता है यह ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट में पाई जाती है। तो इसे आप याद रखिएगा, सर्वाधिक जो जैव विविधता है यानी कि जो सबसे अधिक बायोडाइवर्सिटी है यह ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट में मिलती है। अगला प्रश्न हमारा है बायोटेक्नोलॉजी पार्क कहाँ स्थित है? तो लखनऊ में स्थित है बायोटेक्नोलॉजी पार्क। अगला प्रश्न हमारा है पृथ्वी दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? तो प्रतिवर्ष 22 अप्रैल के दिन पृथ्वी दिवस को मनाया जाता है। तो इसे आप याद रखिएगा, प्रतिवर्ष 22 अप्रैल के दिन पृथ्वी दिवस मनाया जाता है। अगला प्रश्न हमारा है भविष्य का ईंधन किसे कहा जाता है? तो जो हाइड्रोजन है उसको हम भविष्य का ईंधन कहते हैं। तो इसे आप याद रखिएगा, हाइड्रोजन को भविष्य का ईंधन माना जाता है। अगला प्रश्न हमारा है पर्यावरण का रक्षा कवच किसे कहा जाता है? तो जो ओजोन लेयर हमारी है, जो ओजोन परत है, उसको हम पर्यावरण का रक्षा कवच कहते हैं। क्यों कहते हैं? तो यह जो लेयर होती है ओजोन की, यह सूर्य से आने वाली जो हानिकारक अल्ट्रावायलेट अल्ट्रावायलेट रेज होती हैं, जिनको हम पराबैंगनी किरणें भी कहते हैं, उनको पृथ्वी पर आने से रोकती है। तो इसी कारण से इसको हम पर्यावरण का रक्षा कवच कहते हैं। तो इसे आप याद रखिएगा, ओजोन परत। अगला हमारा है रेड डेटा बुक का संबंध किससे है?
तो विलुप्त, विलुप्ति के कगार पर जो जीव होते हैं उनकी जो लिस्ट होती है वो रेड डेटा बुक में रखी जाती है। तो इसे आप याद रखिएगा, जो रेड डेटा बुक होती है इसमें जो विलुप्ति के कगार पर जीव होते हैं उनका जो डेटा है वो इसमें रखा जाता है। तो प्रतिवर्ष जो यह रेड डेटा बुक है इसका प्रकाशन आई यू सी एन यानी international union for conservation of nature के द्वारा किया जाता है। तो इसे भी आप याद रखिएगा, प्रतिवर्ष रेड डेटा बुक का जो प्रकाशन है यह आई यू सी एन यानी international union for conservation of nature के द्वारा किया जाता है। अगला प्रश्न हमारा है, environment education for kids USA में कहाँ स्थित है? तो environment education for kids USA में कहाँ स्थित है? तो विस्कॉन्सिन, यानी इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? यूएसए के विस्कॉन्सिन में इन्वायरमेंट एजुकेशन फॉर किड्स स्थित है। अगला प्रश्न हमारा है, सीएनजी का पूरा नाम आपको बताना है कि सीएनजी जो गैस उसका पूरा नाम क्या होता है। तो सीएनजी का पूरा नाम होता है कंप्रेस्ड नेचुरल गैस। तो इसे आप याद रखिएगा, कंप्रेस्ड नेचुरल गैस। अगला हमारा है, ध्वनि प्रदूषण किसने डेसिबल से माना जाता है? मतलब जो ध्वनि प्रदूषण आपको बताना है कि कितने डेसिबल से अधिक ध्वनि होगी तब वह ध्वनि प्रदूषण माना जाएगा। तो पैंसठ डेसिबल से अधिक ध्वनि को हम ध्वनि प्रदूषण की श्रेणी में रखते हैं, तो इसे आप याद रखिएगा। अगला प्रश्न हमारा है, जल प्रदूषण को मापने के लिए कौन सा परीक्षण किया जाता है? तो बीओडी परीक्षण यानी कि जो बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड टेस्ट होता है इसका प्रयोग जल प्रदूषण को मापने के लिए किया जाता है। अगला प्रश्न हमारा है, ताजमहल के पीले पड़ने तथा उसके क्षरण के होने का मुख्य कारण क्या है? तो अम्लीय वर्षा जो एसिड रेन होती है, मेन कारण है ताजमहल का पीला पड़ना यही, मतलब जो अम्लीय वर्षा होती है उसी के कारण जो ताजमहल का रंग है वह धीरे धीरे नीला पड़ रहा है, तो इसे भी आप याद रखिएगा। इसके बाद अगला प्रश्न हमारा है, मानव द्वारा निर्मित उपग्रह कहाँ पे स्थापित यानी कहाँ पे सेटल किए जाते हैं? तो जो मानव निर्मित उपग्रह होते हैं इनको स्थापित किया जाता है बाह्य वायुमंडल में। तो इसे आप याद रखिएगा, एक्सोस्फीयर जो हमारा है, हमारा जो बाह्य वायुमंडल है यहीं पे जो सेटेलाइट होते हैं हमारे उनको स्थापित किया जाता है। तो यहाँ पे हमने टोटल लगभग पचास दो प्रश्न यहाँ पे कम है, प्रश्नों को हमने कवर कर लिया जो कि हमारे इन्वायरमेंट यानी कि पर्यावरण से जुड़े हुए हैं। तो आई होप आपको वीडियो जरूर पसंद आया होगा। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you, thanks for watching, thank you.